हेलो लिबराज मैं हूँ किरिन चापपरी और यह है नवेंबर 2019 की लफ टारो रेडिंग तो लिबराज आप लोगों के लिए इस मंत काज हैं तो लिबराज अगर मैं आप लोगों को देखू नवेंबर मन्त में तो मुझे दिखता है कि बहुत ही जबरदस्ट एनरजी लेविल्स है एंथूजयाजम है एक्साइटमेंट है पाशन है और यह कोई बचकानी यह इन्मेच्योर एनरजी नहीं है यह बहुत ही मेच्योर एक बहुत ही समझदारी वाली एनरजी है हो सकता है कि पास्ट के आपके कुछ एक्सपिरियेंस ऐसे रहे हो जुन्हों ने आपको ऐसा बना दिया हो और कुछ क्रियेट करने की कुछ यूनो कंस्ट्रक्टिव करनी की एक चाहा हो सकती है एक इच्छा हो सकती है इस मन्त आपकी और अगर मैं लव लाइफ में देखूं कि आपका क्या रहेगा तो कार्ट मुझे यही बता रहे हैं कि अभी थोड़ा सा संभल संभल के चलने की ज़रूरत है यहां हो सकता है कि आप थोड़ा सा you know cautious होके या थोड़ा सा conscious होके चल भी रहे हो इस relationship में और अगर ऐसा नहीं है त कि थोड़ा आप समझ समझ के जैसे moment to moment अगर आप इस कार्ट को देखें तो पत्री ले रस्ते हैं तो थोड़ा ऐसा balance बना के बहुत जादा free flow of you know expression ना हो बहुत जादा free flow of emotions ना हो थोड़ा आप हिसाब से चलें इस month and winged messengers मुझे कहता है कि छोटे मुटे arguments और difference of opinions हो सकते हैं जोकि बहुत ही एक normal चीज है जब आप relationship में होते हो या कोई भी लोग आपके साथ होते हैं तो ये तो बहुत normal होता है तो वो मुझे दिख रहा है हो सकता है कि इस month थोड़े जादा हो difference of opinion और अगर मैं आपके partner का द लेकिन मुझे कहीं दिखता है कि एक तो कि आपके partner ना go with the flow जा रहे हैं जैसे जैसे चीजें आ रही हैं वैसे जाते जा रहे हैं और उनकी तरफ से मुझे इतना जादा कोई effort या उतने initiatives ना ले रहे हूं मतलब मैं ये नहीं कह रही कि वो आपसे प्यार नहीं करते वो करते ह हैं लेकिन वो complete trust पे जा रहे हैं जैसे चीजें आ रही हैं वैसे जाते जा रहे हैं और दूसरी चीज ये भी हो सकती है कि उनको complete trust है complete faith है आपके उपर और लेकिन वो अभी अपने आपसे कुछ ऐसा करना नहीं चाहते हैं बहुत जादा एक commitment वाले में मुझे नहीं दिख र रहा हो बट अभी मुझे एक free flow दिख रही है उनकी energies कि जैसे आ रही हैं चीजें वैसे जाते जा रहे हैं और थोड़ा सा कहीं मुझे दिख रहा है कि love उनके मन में होने के बावजूत हो थोड़ा सा hold back कर सकते हैं थोड़ा सा चीजों को समझने की कोशिश कर रहे हैं ऐसा हो relationship में ना जाएं थोड़ा वो और चीजों को भी अपने relationship या अपनी love life के साथ balance करें but I don't think so कि वो ऐसा कर पा रहे हैं और अगर मैं देखूं कि यह किस तरफ जा रहा है relationship Libras तो मुझे दिखता है definitely इस relationship में काफी positive changes आएंगे एक certainty आएगी like you know आप लोगों का confidence एक दूसरी के पर और जादा बढ़ेगा और एक और जादा एक surety आएगी इस relationship में और एक बहुत ही you know अच्छे level पर reach करेगा जहां पर आप बिना कहें उनकी बात को समझ पा रहे हैं और वो भी बिना आपके कहें आपकी emotions और आपकी feelings को समझ पा रहे हैं मतलब ऐसा एक level आएगा इस relationship में बहुत जल्दी और जो एक चीज आपको जानने की ज़रत है वो यह है कि कहीं मुझे दिख रहा है कि past में हो सकता है कि आपको ऐसी feeling हो कि यह relationship चला गया है यह relationship खो गया है क्योंकि यहाँ पे lost love का एक card है बट क्योंकि यह outcome में नहीं है तो मैं नहीं कहूंगी कि ऐसा होगा future म definitely हो सकता है यह past में हो या कहीं deep down एक insecurity एक fear आपके मन में हो और जिसको आप conscious level पे या surface level पे overcome भी करते हो तो मुझे दिख रहा है लेबराज ऐसी किसी बात की insecurity रखने की आपको ज़रत नहीं है और कोई भी fear है तो आप उसको overcome करें और क्योंकि आगे मुझे दिखी रहा है कि इस relationship में काफी certainty आएगी और काफी एक अच्छे level का जहां पर बोलते हैं कि हम बिना कहें एक दूसरे को समझ जाते हैं तो वो एक बहुत ही you know कह सकते है high level का relationship होता है I know high low कुछ नहीं होता relationships में बट फिर भी you know इस तरीके का एक मुकाम आता है तो वो मुझे दिख रहा है कि जा सकता है relationship में और कहीं मुझे लग रहा है थोड़े से ego issues हो सकते हैं success card मुझे कहता है कि definitely आपको success मिलेगा इस relationship में बट ये card अगर career में आता है तो ज्यादा positive है relationships में कहीं है success के साथ एक pride एक ego issues हो सकते हैं उसका आप ज़रूर ध्यान रखें तो all in all अगर मैं एक nutshell में आप बहुत कुछ ऐसा great नहीं है पर you know negative भी नहीं है बलकि in fact मैं खहूंगी अच्छा है और आपके लिए जो एक guidance है कि आप थोड़ा सा संभल के चले और जिस तरफ ये जा रहा है वो बहुत ही अच्छा है एक बहुत ही अच्छे level पे जा रहा है तो बहुत ही अच्छा रहेगा अगर हम वैसे देखें ये relationship नवेंबर मन्त में तो लिबराज ये थी आपकी नवेंबर 2019 की love tarot readings और अगर ये reading आपके साथ resonate करी हो आपको आपका answer मिला हो और आपको guidance मिली हो तो आपको पता है कि आपको क्या करना है like, share and subscribe